Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे B.Ed Entrance Exam के Reasoning के प्रैक्टिस सेट की। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। स्टार्ट करते हैं। एक वक्तव्य दिया गया है जिसके दो पूर्वानुमान है, फर्स्ट एंड सेकंड निकाले गए हैं। आपको विचार करना है कि वक्तव्य सत्य है चाहे वह सामान्यतः ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत हो। आपको निर्णय करना है कि दिए गए पूर्वानुमान में कौन सा निश्चित है। यानी कि देखिए यहाँ पे पूर्वानुमान दिया हुआ है, उसके अकॉर्डिंग आपको देखना है कि यहाँ पे एक तरह से हम ये बोल सकते हैं ऑप्शंस जो हैं वो यहाँ पे सही हैं कि नहीं। यदि लोग बुद्धिमान हो तो उन्हें सृजनशील होना चाहिए। पूर्वानुमान है सृजनशीलता और बुद्धिमत्ता परस्पर संबंधित हैं, सृजनशील लोग बुद्धिमान होते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो यहाँ पे वक्तव्य दिया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर देखें तो ये भी करेक्ट है एंड सेकंड भी करेक्ट है, तो ऑप्शन सी यहाँ राइट हो जाएगा, दोनों मान्य हैं। नेक्स्ट अगेन हमें इसी तरह से दे रखा है क्वेश्चन, परीक्षाओं परीक्षाओं में असफलता का एक कारण अनियमितता है। कुछ नियमित छात्र परीक्षाओं में असफल हो जाते हैं। निष्कर्ष है असफल होने वाले सभी छात्र नियमित होते हैं, सभी सफल छात्र नियमित नहीं होते। तो इसमें हमें देखें तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन है यहाँ पर दोनों यहाँ पर क्या हो जाएंगे, हमारे दोनों सही हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन जो होगा डी राइट आंसर हो जाएगा। फर्स्ट एंड सेकंड दोनों ही के निष्कर्ष यहाँ पे सही निकल रहे हैं। नेक्स्ट है रोहन उत्तर की ओर 30 किलोमीटर की दूरी तय करता है। अब देखिए कहाँ से उन्होंने रोहन ने स्टार्ट किया, यहाँ है 3 किलोमीटर चला रोहन। अब उसके बाद वह अपने बाईं ओर मुड़कर 2 किलोमीटर चलता है, तो ये उसका हो गया 2 किलोमीटर बाईं ओर। उसके बाद वह बाईं ओर मुड़कर अगेन 3 किलोमीटर चलता है, तो अगेन वो दो बाईं ओर मुड़ा और उसने 3 किलोमीटर चला। अब इस बिंदु से वह फिर बाईं ओर मुड़ता है, अब अगेन वो बाईं ओर मुड़ा और कितना चला, 3 किलोमीटर चला है इस बार, तो ये यहाँ आ गया 3 किलोमीटर। अब यहाँ पर वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है, तो देखिए यहाँ पर ये 2 है तो ये इतनी दूरी 2 होगी और ये 3 चला है तो एक बचा रिमेनिंग, तो ये क्या हो गया 1 किलोमीटर दूर। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन डी जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, जो वह अपने बिंदु से 1 किलोमीटर दूर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ड्राइवर अपने गांव से चला और 20 किलोमीटर उत्तर की ओर चला। तो देखिए वो यहाँ पर, ये उसका गांव है, यहाँ से 20 किलोमीटर उत्तर की ओर चला। उसके बाद उसने जलपान के लिए रुक गया, वह बाएं घूम गया। अब वह बाएं घूमा और 30 किलोमीटर चला, ये उसका हो गया 30 किलोमीटर।
अब वह फिर भोजन के लिए रुक गया और कुछ देर विश्राम कर वह पुनः बाएँ मुड़ा और चाय के लिए रुकने से पहले बीस किलोमीटर चला। तो ये उसका हो गया बीस किलोमीटर। अब वह फिर से चला, बाएँ ओर घुमा और तीस किलोमीटर चलकर कस्बे में पहुँच गया। तो ये तीस किलोमीटर फिर से कस्बे में पहुँच गया, ये हो गया तीस किलोमीटर। तो वह रात्रि भोजन किया। शाम की चाय के बाद वह किस दिशा में चला? तो हमें देखना है शाम की चाय के बाद जो है वो किस दिशा में चला था। तो देखिए शाम की चाय उसने कहाँ पी थी बताइए? ये उसकी शाम की चाय है, यहाँ पे इसने भोजन किया था और यहाँ पे उसने फिर क्या किया था? देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है तीस किलोमीटर चलने के भोजन के लिए रुक गया, देर विश्राम उत्तर की ओर जलपान किया। तो ये पूर्व की ओर चला था, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी जो होगा वो राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, बड़े अक्षरों में एक शब्द दिया गया है, इसमें चार शब्द उत्तर के रूप में दिए गए हैं, इसमें हमें बताना है। तो देखिए बड़े शब्द इसमें हमें चार उत्तर के रूप में दिए हुए हैं। N A M E S, E इसमें नहीं है तो ये कट गया। B A S A L, B A S A L ये भी कट गया। B I O M E, B I O M E ये भी नहीं बनेगा, ये भी कट गया। तो इसका राइट आंसर होगा सोल। नेक्स्ट है, बड़े अक्षरों में एक शब्द दिया गया है, इसके पश्चात चार शब्द उत्तर के रूप में दिए गए हैं, हमें इसमें सही देखना है। इंटरनेशनल, तो देखिए इंटरनेशनल में क्या बनेगा यहाँ पे, केवल एक, केवल एक ही शब्द को नहीं बना सकते, तो इसमें से क्या नहीं बना सकते हैं ये देखना है हमें। तो देखिए अलोन बन सकता है, नोट भी बन सकता है, लेटर भी, लेकिन रेडियो नहीं बन सकता। तो राइट आंसर होगा डी, क्योंकि देखिए यहाँ पे इंटरनेशनल में डी गिवन नहीं है, इसलिए राइट आंसर होगा रेडियो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक संयुक्त परिवार में पिता, माँ, तीन विवाहित पुत्र और एक अविवाहिता पुत्री है। पुत्रों में से दो के दो दो पुत्रियाँ हैं और एक के एक पुत्र है। इस परिवार में कुल कितनी महिला सदस्यों की संख्या है? तो देखिए महिला सदस्य इस संयुक्त परिवार में पिता, माँ, तो ये माँ हो गई एक, ठीक है, महिला सदस्य में उनकी माता वन, और वो क्या है, तीन पुत्र वधु हुई, क्योंकि तीनों विवाहित पुत्र हैं तो तीन पुत्र वधु हुई। उसके बाद एक अविवाहिता पुत्री और चार पोतियाँ, तो कितना हो गया, नाइन। नाइन राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिर, एक परिवार की सामूहिक फोटो खींचते समय पिता को पुत्र के बाईं ओर तथा दादा के दाईं ओर बैठे पाया गया। माता अपनी पुत्री के दाईं ओर किंतु दादा के बाईं ओर बैठी थी, मध्य स्थान में कौन बैठा था? तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एक परिवार की फोटो खींचते समय पिता को पुत्र के बाईं ओर, यानी कि जो पिता है पुत्र के बाईं ओर बैठा है, तो पुत्र यहाँ होगा तो पिता यहाँ होगा बाईं ओर, तथा दादा के दाईं ओर बैठे हुए पाया गया और दादा कौन, दादा को यहाँ लिख दिया ग्रैंडफादर। माता अपनी पुत्री के दाईं ओर, अब माता जो है वो अपनी पुत्री के दाईं ओर है। तो देखिए अगर हम यहाँ पे पुत्री लिखते हैं तो माता यहाँ हो जाएगा, माता अपनी पुत्री के दाईं ओर किंतु दादा के बाईं ओर है। तो देखिए दादा है तो इसके बाईं ओर हो गई। मध्य स्थान में कौन बैठा हुआ, तो देखिए यहाँ पर टोटल कितने हैं, यहाँ पर फाइव मेंबर है, मध्य में कौन है, दादा, यानी कि यहाँ पर ग्रैंडफादर, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ए का भाई एफ है, ए की पुत्री सी है। तो देखिए ए का भाई एफ है, ठीक है, ए की पुत्री कौन है, सी। एफ की बहन है के, यानी कि के कौन है, इनकी बहन है। सी का भाई जी है, सी का भाई कौन है, जी। जी का चाचा कौन है, अब यहाँ पे देखना है जी का चाचा यहाँ पे कौन है। तो देखिए यहाँ पे जी और जी कौन है, ए का पुत्र है, तो एफ कौन होगा, ए का भाई हो जाएगा। इसलिए देखिए यहाँ पे ऑप्शन जो होगा यहाँ पे एफ और जी, एफ इसका चाचा है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि बीते कल से पहला दिन बृहस्पतिवार था तो कल कब होगा? बीते दिन से पहला दिन क्या था, बृहस्पतिवार था, तो आज क्या होगा, शनिवार, और आने वाला दिन क्या होगा, रविवार। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आने वाला कल क्या है, रविवार। नेक्स्ट है, अब हमें इसमें कितने आयत है ये बताने हैं। तो देखिए आप यहाँ पे लिख लीजिए, ये हो गया ए, ठीक है, ये हो गया बी, इसे लिख लीजिए सी, और ये हो गया डी, ठीक है। फिर है ये ई, ये एफ, जी यहाँ हो गया, एच यहाँ हो गया, आई जे के ये हो गया, एल एम यहाँ आ गया अंदर, एन ओ पी ये हो गया और क्यू, ठीक है, ए से लेके क्यू तक है। तो देखिए यहाँ पर ए बी जी के, ए बी जी और के हो गया एक, फिर के जी सी डी ये कितना हो गया यहाँ पर। तो इस हिसाब से आप टोटल लगाएंगे तो टोटल यहाँ पे निकल कर आएगा सोलह है आयत। देखिए एक ये हो गया हमारा, मैं आपको एक बार फिर से बता देती हूँ, एक ये हो गया आपका के सी डी के, दो दूसरा ये हो गया, तीसरा हो गया ए एफ पी के, ए एफ पी के ये तीसरा हो गया, एन जी एन जी ये चौथा हो गया।
पांचवे की बात करें तो देखिए यहाँ पर एक ये हो गया था, दो ये हो गया था, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, तो इस तरह से बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, ठीक है, ये टोटल हमारे सोलह हो गए। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो होगा वो राइट आंसर होगा। ठीक है, आप एक बार करके देख लीजिएगा, मैंने ए बी सी डी करके आपको बताया था, तो उसमें आप अपनी नोटबुक में एक बार सॉल्व करके देख लीजिएगा, टोटल सोलह निकल कर आएँगे। नेक्स्ट है एक्स और उसके दादाजी की आयु में पचास वर्ष का अंतर है। देखिए एक्स और उसके दादाजी कितना अंतर है, पचास वर्ष का। यदि छह वर्ष बाद उनकी आयु का लोग एक सौ बावन है, एक्स प्लस ग्रैंडफादर कितना, वन फिफ्टी टू, कितने, छह वर्ष बाद, तो उनकी वर्तमान आयु कितनी होगी। तो देखिए यहाँ पर हम इसको एक बार अच्छे से सॉल्व कर लेते हैं। एक्स प्लस फिफ्टी, ठीक है, अब x plus six plus x plus fifty, six आएगा, फिफ्टी नहीं सिक्स, तो कितना है वन फिफ्टी टू, तो यानी कि हमारे पास कितना हो गया two x plus sixty two equal to one fifty two. तो देखिए यहाँ पर अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो x equal to forty five निकल कर आया। अब फोर्टी फाइव प्लस ये जो हमें यहाँ दे रखा है फिफ्टी करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा नाइन्टी फाइव, तो यहाँ पे ऑप्शन सी क्या होगा नाइन्टी फाइव, ये हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब देखिए यहाँ पे आकृति में बलिष्ठ अनुशासित लड़कों को अंक प्रदर्शित किए गए हैं। तो देखिए यहाँ पर यहाँ दिया गया है जो बलिष्ठ अनुशासित हैं, गोला क्या है, बलिष्ठ और अनुशासित, इनमें देखना है हमें कितने लड़के हैं। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन में आप देख सकते हैं टू यहाँ पे राइट आंसर होगा ये रहा, ठीक है, बलिष्ठ भी हैं और अनुशासित भी हैं, तो ये यहाँ पे दो लड़के हैं, तो ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक थर्टी वन विद्यार्थी की कक्षा में अरुण का स्थान सत्रह है, अंत में उसका स्थान कौन सा है। यानी कि अगर हम देखें तो देखिए अनुज का इकतीस, सत्रहवां स्थान है इकतीस में से, तो इकतीस में से अगर हम सत्रह माइनस करेंगे तो कितना निकल कर आएगा चौदह, और एक स्थान उसका खुद का है तो उसमें ऐड कर दीजिए पंद्रहवां स्थान होगा लास्ट से, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी जो हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए और बी भाई हैं, तो देखिए ए और बी कौन हो गए, भाई हैं, तो ये भी ये भी भाई हैं। ई की पुत्री एफ है, ई की पुत्री जो है वो एफ है, एफ पत्नी है बी की। अब जो एफ जो है वो बी की पत्नी है, ई का ए से क्या संबंध है? अब हमें बताना ई का ए से क्या संबंध होगा। ए बी क्या है, भाई है, एफ जो है बी की पत्नी है, तो ई क्या होगी, ई यहाँ पे उनकी माँ हो जाएगी। इसलिए यहाँ पे अगर ए से संबंध देखेंगे तो बहन होगी, लेकिन तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। तो I hope आपको ये क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो जरूर बताएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।